वंदे मात्रम मित्रों मैं अभई सिंग राव अनेक बातें चैनल में आपका स्वागत करता हूँ मित्रों आज हम बात करते हैं रिष्टों की आज आए दिन हम देख रहे हैं कि रिस्तों में कहीं कहीं कोई कड़वा हट आती जा रही है और रिस्ते बिगड़ते जा रहे हैं रिस्तों को बनाये रखना हमारे अपने लिए बहुत ही जरूरी हो गया है अगर हम अपने रिष्टों को प्रोपर तरीके से या उचित तरीके से सेंचित नहीं करेंगे तो हमारे रिष्टे आए दिन बिगड़ते चले जाएंगे और हमारा जिंदगी तनापुर्ण होता चला जाएगा रिष्टे एक दिन में नहीं बनते और नहीं एक दिन में मजबूत होते हैं सही तरीका यहा है कि रिष्टों को बहतर बनाने के लिए हमेशा काम करते रहो जब तुम दुखी होना भूल जाओ तो समझ लेना रिष्टा मजबूत हो गया है रिष्टों को बनाना, रिष्टों को सिंचित करना, रिष्टों को निभाना हर किसी के बस की बात नहीं है जवाब तो हर बात का दिया जा सकता है, मगर जो रिष्टों की अहमियत ना समझ पाया, वो सब्दों को क्या समझेंगे इसलिए रिस्तों को निभाना सीखिए, आजकल रिस्ते निभाना कम हो गया है, रिस्तों को निभाने के लिए त्याग और समर्पन की वावना का होना भी जरूरी हो गया है करीब इतना रहो कि रिष्टे में प्यार रहे दूर इतना रहो कि आने का इंतजार रहे बहुत ही सही कहा है कि रिष्टे इंतजारी के होने चाहिए रिष्टे सब बना सकते हैं लेकिन निभाना कुछ लोगों को ही आता है रिष्टे निवाएंगे तो प्रसन रहेंगे, खुश रहेंगे, हमारा कोई इंतजार करने वाला होगा, हमारा कोई प्यार करने वाला होगा महत पहनाओ इन्हें सर्थों का लिबास, रिष्टे तो बिंदास ही अच्छे लगते हैं रिस्तों में हमें कोई सर्ते नहीं लगानी चाहिए अंतर चाहे कितना भी क्यों नहों, रिस्तों की जड़ों में मजबूती और गहराई होनी चाहिए अगर रिस्तों की जड़ों में मजबूती और गहराई नहीं है तो रिस्ते पलवीत नहीं हो पाते हैं, सफल नहीं हो पाते हैं जिसको रिस्ताना बाना होता है ना वो आपकी हजार गलतियां भी माफ कर देता है और जिसको नहीं निबाना होता है वो आपकी एक चोटी सी गलती पर भी साथ छोड़ देता है इसलिए गलती जिंदगी का एक पेज है पर रिस्ते जिंदगी की एक किताब है जरुत पढ़ने पर गल्ती का एक पेज भाड़ देना पर एक पेज के लिए पूरी किताब मत भाड़ना दुनिया का सबसे बहतरिन रिस्ता वहीं होता है जहां हलकी सी मुस्करहाट और चोटी सी माफी से जिंदगी पहले जैसी हो जाए इसलिए रिस्तों को निभाईए रिस्तों को सिंचित क किजिए एक छोटे से पोधे की तरह रिस्ते को अगर हम सिचीत करते हैं पल्लवीत करते हैं तो हम अवश्य ही जीवन में सुखी वसफल जीवन जीपाते हैं मित्रों मेरा या वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताएं जय हिंद जय बारत वंदे मात्रम